नमस्कार दोस्तों, मैं manoj jaiswal आपका इस वीडियो में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में दो ऐसे फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स के बीच में comparison करने जा रहे हैं जो कि मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा बिकते हैं। हर कस्टमर चाहता है कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिले, गवर्नमेंट की तरफ से गारंटीड मिले और जो भी वो प्रीमियम पे कर रहा है या उसको जो रिटर्न मिल रहा है वो टैक्स फ्री रहे। तो ये दोनों प्रोडक्ट इन तीनों रिक्वायरमेंट्स को मैच करते हैं। जी हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ public provident fund की और उसके साथ comparison करूंगा LIC के इंडोमेंट प्लान की। जी हाँ,
तो चलिए सबसे पहले समझते हैं दोनों ही प्लान्स को बेसिक डिटेल के साथ। एक तरफ हम ppf को लेकर चल रहे हैं, एक तरफ lic को। ppf एक गवर्नमेंट की स्कीम है, वहीं पे lic भी एक गवर्नमेंट की ही कंपनी है। ppf में सबसे ज़्यादा आपको रिटर्न मिलता है, वहीं पे सबसे ज़्यादा रिटर्न आपको lic में भी मिलता है। Highest recommended investment plan ppf है, वैसे ही highest recommended investment cum insurance plan LIC है। टैक्स रिबेट की बात करें अगर, तो जो भी आप प्रीमियम पे कर रहे हैं, चाहे ppf हो चाहे lic, दोनों में आपको इनकम टैक्स की रिबेट मिलती है अंडर सेक्शन 80C up to 1.5 lakh रुपए। वहीं पे जो आपको रिटर्न मिलने वाला है वो टोटल ही टैक्स फ्री रहता है अंडर सेक्शन 10(10D दोनों ही ऑप्शंस के अंदर। अब बात करते हैं कितने साल के लिए इन दोनों को ले सकते हैं। तो इसमें जो टर्म रखी गई है ppf के अंदर वो 15 साल रखी गई है इनिशियल। अगर उसके बाद आप इसको एक्सटेंड करना चाहते हैं तो 5-5 साल के स्लॉट में दो बार इसको और आगे एक्सटेंड कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें LIC की, तो इसमें कोई टर्म एंड कंडीशन नहीं है, आप मिनिमम 12 साल के लिए भी ले सकते हैं और मैक्सिमम 35 साल के लिए ले सकते हैं। अगर हम बात करें कि ये कहाँ से ले सकते हैं, तो ppf आप किसी भी नियर बाय पोस्ट ऑफिस या बैंक से जाकर ले सकते हैं। वहीं पे lic आपको नियर बाय एजेंट या ब्रांच जाके विजिट करना होगा। अगर हम बात करें ppf की, तो ppf एक कोर investment plan है, वहीं पे lic एक Investment के साथ साथ में आपका लाइफ Insurance का कवरेज भी देती है, तो मतलब Investment प्लस Insurance प्रोडक्ट है। सेकंड लास्ट की बात करूं, जो भी इसमें रिटर्न मिलता है आपको वो रिटर्न डिसाइड किया जाता है गवर्नमेंट द्वारा हर quarterly as per market situation. अगर मैं थोड़ा सा डिटेल में बोलूं तो आज से 20 साल पहले जो आपको रिटर्न मिल रहा था वो तकरीबन 12% मिल रहा था, बट 20 साल के अंदर में मतलब 2021 में जो आपको रिटर्न मिल रहा है ppf के द्वारा वो मिल रहा है 7.10%। तो मतलब रिटर्न की गारंटी नहीं है। अगर मार्केट की सिचुएशन अच्छी रहेगी तो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी आपको कितना परसेंट देना है। अगर मार्केट की सिचुएशन डाउन जाती है तो हो सकता है वो कम भी हो जाए। बट वहीं पे LIC में जो आपको रिटर्न मिलता है वो मार्केट से डिपेंडेंट बिल्कुल नहीं होता है। जो भी रिटर्न होता है वो गारंटी हो, गारंटीड होता है, क्योंकि उसके अंदर जो आपको रिटर्न मिलता है वो सम एश्योर्ड के साथ में उनकी LIC की प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर मिलता है। मतलब वो जो उनका बोनस होता है, बोनस डिसाइड होता है उनकी प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर। और LIC एक ऐसी कंपनी है जो 1956 से अभी तक ऐसा कोई साल नहीं गया है जिसके अंदर वो डाउन गई है। तो पिछले छप्पन साल से किस जो भी कमिटमेंट आगे करी जाती है वो गारंटेड उनको मिलती है। तो हम बीस साल नहीं छप्पन साल का अगर हम लेके काउंट करते हैं तो छप्पन साल से भी यही चल रहा है। अब बात करते हैं गारंटी ऑफ रिटर्न। तो गारंटी ऑफ रिटर्न दोनों ही ऑप्शंस के अंदर गवर्नमेंट देती है। ppf के अंदर रिटर्न की गारंटी गवर्नमेंट की है और LIC के अंदर गवर्नमेंट ने सॉवरेन गारंटी दे रखी है अपने जितने भी LIC Policy होल्डर हैं कि अगर कभी भी LIC के साथ कुछ भी दिक्कत आती है तो उस केस के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट उसका टोटल बकाया पैसा उनके पॉलिसी होल्डर्स को देगा। ये थी इसकी बेसिक डिटेल जिसके अंदर आपने थोड़ा सा समझा कि क्या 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 डिफरेंस है और क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं। अब हम चलते हैं, तो चलिए करते हैं comparison दोनों के बीच में। एज लिए मैंने थर्टी ईयर्स, थर्टी ईयर्स के एज में मैंने डेढ़ लाख रुपए इन्वेस्ट करना चालू करा है हर साल ppf account के अंदर, जिसके जिसके थ्रू मेरे को इनकम टैक्स की रिबेट मिल रही है। पहली बात तो अंडर सेक्शन एटी सी। उसके साथ में जो टोटल मैंने जो इन्वेस्ट करा पंद्रह साल के अंदर वो तकरीबन तकरीबन बाईस लाख पच्चीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दिया। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे को जो पैसा है वो मेरी रिटायरमेंट के समय पे मिले, मतलब जब मैं पचपन छप्पन साल का हो जाऊँ। तो मैंने क्या करा, अगले पाँच साल के लिए दो बार उसको एक्सटेंड कर लिया, तो पच्चीस साल के लिए इन्वेस्टमेंट हो गई। बट मैं उसके बाद प्रीमियम पे नहीं करना चाहता, मतलब लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी नहीं चाहता। तो पाँच सौ रुपये पे करके मैंने अपने अकाउंट को तो एक्टिवेट रखा और कंपाउंडिंग का बेनिफिट लेते हुए मेरे को जो टोटल रिटर्न मिला बाईस लाख पच्चीस हज़ार भर के, वो टोटल मिला छियालीस छियासी लाख रुपए। अगर मैं रिटर्न देखूं तो seven point one zero percent के हिसाब से और साथ में कंपाउंडिंग जोड़ने के बाद तकरीबन जो रिटर्न आ रहा है seven point four four percent return आ रहा है मेरे को। वहीं पे सेम सिनेरियो मैं LIC के साथ लेता हूँ। तीस साल की एज में रिटायरमेंट फंड लिया आपने, जीवन लाभ प्लान है जिसका टेबल नंबर है नौ सौ छत्तीस, उसके अंदर हमने टर्म लिया पच्चीस साल। पच्चीस साल के टर्म के अंदर आपको प्रीमियम जो पे करना है सिर्फ सोलह लाख, सोलह साल करना है। आपने फर्स्ट ईयर प्रीमियम पे करा एक लाख इक्यावन हज़ार रुपये और दूसरे साल से नेक्स्ट पंद्रह साल तक आपने एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये। तो टोटल जो आपने प्रीमियम पे कर दिया तेईस लाख सत्तर हज़ार रुपये पे कर दिया LIC के अंदर, जिसके अगेंस्ट आपको जो रिटर्न मिल रहा है वो मिलेगा तकरीबन चौरासी लाख रुपए। चौरासी लाख रुपए एक तरफ और एक तरफ छियासी लाख रुपए, डिफरेंस तकरीबन दो लाख रुपए का। दो लाख रुपए का डिफरेंस एक बड़ा डिफरेंस है अगर मैं comparison करूं। बट क्या दो लाख रुपए कम मिल रहा है तो उसमें LIC क्या हमको कुछ एक्स्ट्रा दे रही है, वो देखना भी जरूरी है। जी हाँ, LIC इसमें आपको Insurance का बेनिफिट दे रही है जो कि एक बड़ा फैक्टर प्ले करता है किसी भी Investment को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आज के समय में जैसे कि अभी हाल ही में कोरोना गया है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा ज़रूरी रखी गई है, सबसे बड़ा पार्ट प्ले करती है फाइनेंशियल सिक्योरिटी। अगर आप प्रोविडेंट फंड ppf में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं और आपके साथ कुछ भी मिसहैपनिंग होती है थर्टी नाइन ईयर्स की एज में, मतलब दस साल बाद, तो 10 साल बाद अगर आपके साथ आपके साथ कुछ होता है तो 10 साल में जो आपके परिवार को रिटर्न मिलने वाला है, आपने तो 15 लाख रुपए पे कर दिए, 15 लाख रुपए के बदले में जो आपके परिवार को रिटर्न मिलने वाला है सिर्फ 22 लाख रुपए मिलने वाला है। वहीं पे LIC पहले साल ही आपका Insurance कर देती है 33 लाख रुपए का नेचुरल डेथ और पैंसठ लाख रुपए एक्सीडेंटल डेथ। मतलब पहले साल आपने भरा सिर्फ 1.5 लाख रुपए, पर Insurance का कवरेज आपको 33 लाख रुपए या पैंसठ लाख रुपए मिल गया। कंपेयर करते हैं 10वें साल अगर कुछ होता है आपको तो उस केस के अंदर में वहां तो मिल रहे हैं सिर्फ 22 लाख रुपए परिवार को, बट LIC की तरफ से आपके परिवार को नेचुरल अगर डेथ होती है तो 47 लाख रुपए, वहीं पे एक्सीडेंटल डेथ पे 79 लाख रुपीस। अगर यही सिनेरियो 18 साल मतलब 47 इयर्स की एज में होता है तो ppf की तरफ से मिलेंगे 49 लाख रुपीस, वहीं पे LIC की तरफ से मिलेंगे तकरीबन 60 लाख रुपए नेचुरल डेथ पे और 92 लाख रुपए एक्सीडेंटल डेथ पे। तो Insurance एक मेजर पार्ट प्ले करता है। अगर आप ओवरऑल बात करें तो सिर्फ 800 रुपये पर ईयर आपको एक्स्ट्रा लग पड़ रहा है, मतलब पाँच आठ सौ रुपये एक्स्ट्रा, उसके बदले में जो आपने Insurance कवरेज ली आपकी वो बहुत बड़ा अमाउंट प्ले करेगी। चलिए फिर भी हम comparison कर रहे हैं तो Insurance का फैक्टर इसमें से हटा देते हैं। Insurance का फैक्टर अगर मैं इसमें से हटा देता हूँ तो ईयरली प्रीमियम अगर 32 लाख रुपए का ही लेके चलता हूँ तो 32 लाख रुपए का जो ईयरली प्रीमियम आता है टर्म Insurance का तकरीबन LIC में आता है 7,335 रुपए। इसको अगर मैं हटा देता हूँ तो आपको जो रिटर्न मिल रही थी 7.44% ppf में, उसके अगेंस्ट में LIC आपको जो रिटर्न देने वाली है 7.54% देने वाली है। मतलब आपका देखिए सोचने का तरीका ही चेंज हो जाएगा कि सबसे ज़्यादा रिटर्न जो दे रहा था आपको प्रोडक्ट, उससे ज़्यादा रिटर्न आपको LIC दे रही है। बट वहीं पे अगर आप Insurance का फैक्टर डाल भी देते हैं, अगर Insurance का फैक्टर आप डाल भी दे, देते हैं तो कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा, 0.26% का, बट साथ में जो फाइनेंशियल सिक्योरिटी मिल रही है पूरे परिवार को और आपको एक जो पीस ऑफ माइंड मिल रहा है वो बहुत ज़्यादा मेजर प्ले पार्ट करेगा आपकी लाइफ के अंदर। बाकी ये था कंप्लीट डिटेल और साथ में एग्जाम्पल के साथ में वीडियो। डिसीजन आपका रहेगा, पैसा आपका है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी आपको देखनी है। अगर आपको लगता है Public Provident Fund अच्छा है तो वो अच्छा है, अगर आपको लगता है LIC का जीवन लाभ प्लान अच्छा है तो वो अच्छा है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके जरूर अपना ओपिनियन दीजिएगा। अगर आपको कोई और भी क्वेरी हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में जाके जरूर कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और लोगों के साथ शेयर करें। इनकम टैक्स की रिबेट लेने के लिए बहुत अच्छा इंस्ट्रूमेंट है आपके लिए दोनों ही ऑप्शंस, आप कोई सा भी चुनाव कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस चाहिए तो आप नियर बाय किसी भी अपने फाइनेंशियल कंसल्टेंट से या LIC एजेंट से मिल सकते हैं। और अगर आप डायरेक्ट मेरे से बात करना चाहते हैं तो मैं आपको नीचे अपने फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स का नंबर दूंगा, जिससे आप कोई भी एडवाइस फ्रीली ले सकते हैं। बाकी अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं करा है तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें और लोगों से को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अंत में आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ इस वीडियो को पूरा देखने के लिए।